जून 2011फर्रुखाबाद महोत्सव की तैयारी हो रही थी। अतुल कपूर,फोटोग्राफर रविन्द्र भदौरिया, डाक्टर रामकृष्ण राजपूत के साथ फर्रुखाबाद की ऐतिहासिक यात्रा पर चित्र प्रदर्शनी लगाने की तैयारी कर रहे थे। रामायण काल से आज तक की यात्रा में महापुरुषों की पेंटिंग के जरिए लोगों के दिलों में इनकी महत्ता जागृत करने का प्रयास था। प्रदर्शनी जनता का ध्यान आकर्षित करने में पुनर्तः सफल रही। ये सिलसिला रामनगरिया मेले में भी जारी रहा। प्रश्न है, इससे हासिल क्या हुआ? क्या ये प्रदर्शनी केवल शौकिया थी? लोगों को विश्वास नहीं हो पा रहा था कि इन महापुरुषों का संबंध फर्रुखाबाद से था। लोगों की मान्यता थी कि अगर ये सही है तो इनके ऐतिहासिक साक्ष्य तो जरूर होंगे। प्रदर्शनी का सिलसिला कई वर्ष चला। मैंने सोचा क्यों न सोशल मीडिया का उपयोग ऐतिहासिक तथ्यों को जन जन के सामने लाने का प्रयास किया जाए। इसी से उत्साहित हो मैंने हिस्ट्री आफ फर्रुखाबाद नाम से फेसबुक पर एक पेज शुरू किया। ये प्रयास भी अत्यंत सफल रहा। ऐतिहासिक सत्य लाने का भरपूर प्रयास अभी जारी है। दुनिया भर में रहने वाले फर्रुखाबाद वासियों के समर्थन के अलावा लोगों में लोकल इतिहास जानने की प्रवृत्ति बढ़ाने में भी सफलता मिली है। इधर शोधक छात्रों द्वारा फर्रुखाबाद के इतिहास विषय पर काफी रिसर्च हुआ है। मेरा मानना है कहानियां किससे इतिहास नहीं हो सकते, लेकिन अगर इन कहानियों को तथ्यों में पिरोया जाए तो ये लोगों में विश्वास व आस्था का संचारण कर सकते हैं। पुरातत्व विभाग ने इतिहास को मरने दिया, नतीजा ऐतिहासिक तथ्य नष्ट कर हो गए। मेरे पास स्वर्गीय अतुल कपूर द्वारा बनाई गई पेंटिंग के फोटोग्राफ कैद थे। सोचा इस याद को सामने लाया जाए, जिससे किए गए प्रयास को मान्यता तो मिले ही, फोटोग्राफर रविंद्र भदौरिया के जुनून को सराहा जाए। हो सकता है प्रस्तुत पेंटिंग उच्च कोटि की न हो, लेकिन इन पेंटिंग्स ने इतिहास को जानने समझने के लिए मोटिवेट किया है।